भाइयों और बहनों, दांडी मार्च से भारत की आजादी के आंदोलन पर क्या असर पड़ा और दुनिया की सोच में कैसे इस मार्च से परिवर्तन आया, इसको याद रखना जरूरी है। ये नमक सत्याग्रह ही था जिसने आजादी की लड़ाई को नई दिशा दी। दांडी मार्च ने पश्चिमी मीडिया में भारत के प्रति सोच, हमारे आजादी के आंदोलन के प्रति समझ को बदलने में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। इस ऐतिहासिक घटना से पहले ज्यादातर दुनिया हमें ब्रिटेन के चश्मे से देखती थी, लेकिन जब अमेरिका की मशहूर टाइम मैगजीन ने बापू को साल 1930 का पर्सन ऑफ द ईयर चुना, तो दुनिया में अत्याचार के विरुद्ध आवाज को नई बुलंदी मिलने लगी। साथियों, सबसे बड़ा संदेश जो गांधी जी ने इस दांडी मार्च से देने का प्रयास किया वो है रचनात्मकता। गांधी जी बखूबी जानते थे कि सिर्फ विरोध, उससे आजादी का आंदोलन सफल नहीं होगा, और इसलिए उन्होंने तब अपने सहयोगियों से कहा था कि रचनात्मक विजन के बगैर भारत का पुनर्निर्माण संभव नहीं है। गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस, सविनय, सविनय अवज्ञा के साथ-साथ खादी और ऊंच नीच के खिलाफ सामान्य मानवी को एकजुट करने का रास्ता भी दिखाया। साथियों, जब गांधी जी ने सत्याग्रह के लिए नमक को चुना था, उस समय, उस समय के कुछ नेताओं को उनके उस तरीके पर संदेह था। कुछ लोगों ने खुलकर के इसका विरोध भी किया था, लेकिन गांधी गांधी थे। उन्होंने अपना अभियान जारी रखा, क्योंकि वो नमक की कीमत जानते थे और समाज के हर वर्ग से नमक के संबंध को पहचानते थे। नमक महंगा करना गरीब से निवाला छीनने जितना बड़ा मामला था, लेकिन नमक की ताकत समझने में तब की अंग्रेज सरकार ने भी भूल कर दी। तब के गवर्नर जनरल ने भी इस नमक सत्याग्रह को चुटकी भर नमक से सरकार को परेशान करने वाला पागलपन करार दिया था। साथियों, नमक सत्याग्रह से किस प्रकार का माहौल बना, इसकी चर्चा करते हुए टाइम मैगजीन ने एक ब्रिटिश पत्रकार के हवाले से लिखा था कि बॉम्बे में दो सरकारें चल रही है। एक तरफ ब्रिटिश सरकार जिसके पास पूरा प्रशासन है, तो दूसरी तरफ बॉम्बे का जन सामान्य है जो असंख्य कैदियों में से एक mahatma gandhi के पीछे खड़ा है। नमक सत्याग्रह के कारण स्वदेशी और सविनय अवज्ञा, इसकी भावना इतनी मजबूत हुई कि ब्रिटिश सरकार को भी भारी नुकसान होने लगा। व्यापारियों ने महीनों तक दुकानें बंद रखी, ब्रिटेन से आयात बहुत कम हो गया और अंग्रेज सरकार हिल गई। आजादी के दीवानों को स्वराज का लक्ष्य सामने दिखने लगा। साथियों, कल्पना कीजिए, अगर उस समय नमक सत्याग्रह के खिलाफ कुछ नेताओं की बात mahatma gandhi ने मान ली होती, उनकी बातों में आकर के गांधी जी चुप हो जाते, अपना इरादा बदल लेते, यात्रा न करते, तब अगर गांधी जी नकारात्मकता के शिकार हो जाते, विरोध की वजह से नमक सत्याग्रह न करते, तो क्या होता? साथियों, उस समय जो नमक के प्रयोग को छोटा समझकर विरोध कर रहे थे, उस तरह की मानसिकता हमारे देश में उस समय भी थी, आज भी है। और कभी-कभी तो लगता है आज तो दुर्भाग्य से ज्यादा शायद कुछ और ज्यादा मुखर करके है, ज्यादा उसमें स्वार्थ चिपक गया है। पिछले सा-, चार, साढ़े चार साल में इन लोगों ने कैसे कैसे सवाल पूछे। मैं आपको याद कराना चाहता हूं, मैं देशवासियों को याद दिलाना चाहता हूं। कैसा पूछते थे, कैसा बोलते थे, जरा उनके डायलॉग याद कीजिए।
शौचालय बनाने से भी कोई बदलाव आता है क्या? साफ सफाई भी क्या कोई प्रधानमंत्री का काम है? गैस का कनेक्शन देने से भी कहीं जीवन बदलता है? बैंक में खाते खोलने से गरीब अमीर हो जाएगा क्या? ये सारे डायलॉग देश भूलेगा नहीं, ये वही लोग हैं। ऐसे अनेक सवाल अपने निजी स्वार्थ के लिए नकारात्मकता को लेकर के चलने वाले लोग, और आज भी उसी नकारात्मकता को जीने वाले लोग मिल जाएंगे। नेगेटिविटी से भरे ऐसे लोगों को ये बताना जरूरी है कि बड़ा बदलाव तभी आता है जब छोटी-छोटी बातों और आदतों में सार्थक परिवर्तन आता है। नमक हो, चरखा हो, खादी हो, स्वच्छता हो, ऐसी तमाम बातें रही हैं जिन्होंने हमारे आजादी के आंदोलन को सशक्त किया, लोगों को एकजुट किया, सामान्य से सामान्य व्यक्ति को आजादी का सिपाही बना दिया।